थोड़ी देर के लिए आपके दिमाग में जो भी चल रहा है एक बार के लिए उसको साइड में रख दीजिए और इस बात पर गौर कीजिए कि इस वक्त भारत की राजधानी दिल्ली के मुख्यमंत्री यानी दिल्ली सी एम Kejriwal जेल में हैं और जेल से सरकार चलाने का दावा कर रहे हैं। आज Rimjhim Ke 5 Points में आपको जानना है कि जब आज कोर्ट में सुनवाई हुई तो केजरीवाल की जीत कैसे हुई कोर्ट में, चुनावों से पहले अब केजरीवाल के पास कितने रास्ते बच जाते हैं, क्योंकि दो हज़ार पच्चीस में इधर विधानसभा चुनाव है और आज कोर्ट में क्या क्या खुलासे हुए, क्या क्या हुआ, वो सब आप जानेंगे। और देखिए आपके लिए देखना बहुत जरूरी है क्योंकि राजधानी दिल्ली के मुख्यमंत्री इस वक्त जेल में हैं, तो अब आगे दिल्ली का क्या होगा और इसके ऊपर कोर्ट में क्या सारे दाव पेच खेले गए, ये आपको जानना और आगे बढ़ाना बहुत जरूरी है। Rimjhim Ke 5 Points में देखिए कोर्ट ने क्यों दी केजरीवाल को राहत, दूसरा ED वर्सेस केजरीवाल की दलीलें क्या क्या रही, तीसरा राजधानी दिल्ली को अब कौन संभालेगा, आखिरकार आगे राजधानी दिल्ली का क्या होगा, चौथा ED के कानून पर क्यों उठ रहे हैं सवाल, और पांचवा केजरीवाल की कुर्सी पर पत्नी क्यों बैठी, क्यों विपक्ष जो है केजरीवाल पर यह सवाल उठा रहा है दिल्ली में कि उनकी पत्नी उनकी कुर्सी पर कैसे बैठ सकती हैं और अगर केजरीवाल इस्तीफा देते हैं तो आखिरकार नया सी एम कौन होगा। तो देखिए सबसे पहला पॉइंट है कि कोर्ट ने क्यों दी केजरीवाल को राहत। तो इसे एक कहानी की तरह समझिए कि एक सुरजीत सिंह यादव हैं जो कि दिल्ली में रहते हैं, किसान हैं और एक समाज सेवक हैं। वो कोर्ट में एक पी I L दायर करते हैं, कहते हैं कि जब केजरीवाल जेल में हैं, जब ED की गिरफ्त में हैं, तो उनको क्यों ये कहा जा रहा है, उनको क्यों ये मौका दिया जा रहा है कि वो जेल से सरकार चलाएं, ऐसे तो दिल्ली की संवैधानिक मशीनरी तबाह हो जाएगी। तो वो ये पी I L उन्होंने कोर्ट में दाखिल की, यानी दिल्ली हाई कोर्ट में। फिर दिल्ली हाई कोर्ट में ये हुआ कि दिल्ली हाई कोर्ट ने कहा कि हम ये पी I L खारिज करते हैं, वो सी एम पद पर बने रहेंगे, क्योंकि ऐसा कोई कानून कहता नहीं है कि भैया सी एम पद को पहले इस्तीफा देना पड़ेगा अगर वो जेल में चले गए हैं तो। और इस पूरे मसले को या तो राष्ट्रपति यानी प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया या फिर एल जी हैं जो दिल्ली के लेफ्टिनेंट गवर्नर हैं वो देखेंगे, ये कोर्ट नहीं तय करेगा, ये कार्यपालिका का मसला है और हम इसमें इंटरफेयर नहीं करेंगे क्योंकि इसके रिगार्डिंग ऐसा कोई कानून यहाँ पर आपने नहीं दिखाया है। सुरजीत सिंह यादव को कहा तो हम ये पी I L खारिज करते हैं और इसी बात पे केजरीवाल की जीत हो जाती है क्योंकि उनके जो सी एम पद पर था संकट था, लेकिन दिल्ली हाईकोर्ट ने ये संकट हटा लिया और बोला कि भैया ये पी I L खारिज खारिज करते हैं और सी एम पद पर अभी केजरीवाल बने रहेंगे। और एक और मैं आपको बता दूं कि ये जो सुरजीत सिंह यादव हैं, इन्होंने ये भी कहा कि केजरीवाल को जेल के अंदर से कैसे हक है कि वो आदेश, देखिए दो आदेश आ चुके हैं केजरीवाल के जेल के अंदर से, तो वो कैसे दे सकते हैं, इस वाली पी I L पे अभी सुनवाई होना बाकी है। अब दूसरा देख लीजिए, ED वर्सेस केजरीवाल की दलीलें क्या थी। तो सबसे पहले आप जानेंगे कि जब राउज एवेन्यू कोर्ट में ये मामला चल रहा था, देखिए जो पहला मामला मैंने आपको बताया ये दिल्ली हाई कोर्ट में चल रहा था, लेकिन अब जो ये दूसरा मामला मैं आपको बता रही हूं ये राउज एवेन्यू कोर्ट में चल रहा था।
अब आप इसमें जानिए कि केजरीवाल ने क्या क्या खुलासे किए, केजरीवाल ने क्या क्या कहा और फिर इसके बदले में ED ने क्या क्या कहा। तो केजरीवाल से शुरू करते हैं। केजरीवाल, पहले मैं आपको बता देती हूं कि आज कोर्ट का फैसला था कि केजरीवाल अब एक अप्रैल तक ED हिरासत में रहेंगे, ये कोर्ट ने फैसला दिया। यानी जो ED ने समय मांगा था वो उनको दे दिया गया है और एक अप्रैल से पहले इस पे कोई सुनवाई नहीं होगी और ये हिरासत में रहेंगे। अब आगे आइए कि केजरीवाल ने क्या क्या बयान दिए और मैं आपको ये भी बता दूं, केजरीवाल की पत्नी पहले दावा कर रही थी कि आज केजरीवाल बड़े बड़े खुलासे करने वाले हैं कोर्ट में। तो केजरीवाल ये कहते हैं, देखिए कि इस पूरे मामले में, ये जो दिल्ली शराब घोटाला मामला है, उसमें सिर्फ और सिर्फ चार स्टेटमेंट के कारण मेरी गिरफ्तारी हुई है। क्या ये सही है? क्या एक सिटिंग मुख्यमंत्री को आप सिर्फ ये चार बयानों के कारण गिरफ्तार कर सकते हैं? और ये केस दो साल से चल रहा है, मैं कहीं पे भी दोषी नहीं पाया गया हूं, तो आखिरकार किस आधार पर मुझे गिरफ्तार किया गया है? इधर सी बी आई ने इकतीस हजार पन्ने की एक चार्जशीट बना दी है, ED ने पच्चीस हजार पेज की बना दी है, लेकिन मेरा जो नाम है वो सिर्फ चार स्टेटमेंट में आया है और मुझे गिरफ्तार कर लिया गया है। फिर उन्होंने कुछ नाम भी लिए, जैसे कि सी अरविंद, राघव मुगंटा, शरत रेड्डी। फिर उन्होंने ये भी बताया कि शरत रेड्डी ने तो चंदा भी दिया है बी जे पी को पचपन करोड़ का। उसके बाद जो है फिर और भी कुछ ऐसे आरोप लगाए कि मुझसे मिलने तो रोज लोग आते हैं, मुख्यमंत्री हूं ना मैं, तो मुझसे तो रोज मिलने लोग आते हैं, रोज मेरे पास कुछ फाइलें आती हैं, उस आधार पर आप मुझे गिरफ्तार कर दोगे कि किसी एक ने कह दिया कि मनीष सिसोदिया की मौजूदगी में ये फाइल ट्रांसफर हुआ है, तो ये कैसा आरोप हुआ? और जो ये सौ करोड़ कह रहे हो, जो रिश्वत ली गई है, सौ करोड़ कहीं पे भी नहीं है, ये सौ करोड़ का पैसा कहीं पे भी नहीं है, क्योंकि ऐसा कुछ हुआ ही नहीं है। ये तो ED ने केस बनाया है, हालांकि मैं कहीं पे भी दोषी नहीं हूं। फिर आगे बढ़ता है कि ED का मिशन सिर्फ फंसाना है, इन्होंने गवाह के बयान बदलवाए हैं, ये आरोप लगा रहे हैं केजरीवाल। और केजरीवाल ये भी कह रहे हैं कि पूरा पॉलिटिकल षड्यंत्र है मेरे खिलाफ, Aam Aadmi party को इससे खत्म करना है, इनके पास कोई सबूत नहीं है, ED के पास, सिर्फ फालतू में मुझे गिरफ्तार कर रखा है। देखिए, रिमांड का विरोध नहीं कर रहा हूं, केजरीवाल बोल रहे हैं कि आपको जितना दिन मुझे रखना है आप रखिए, आपको जितने सवाल पूछने हैं आप पूछिए, तो मैं रिमांड का विरोध नहीं कर रहा हूं, लेकिन मैं ये कह रहा हूं कि ED सिर्फ पैसा बटोर रही है, पैसा इकट्ठा कर रही है, इनके पास कोई भी मेरे खिलाफ सबूत नहीं है। अच्छा, इसके जवाब में अब ED ने क्या कहा? ED ने कहा कि केजरीवाल के घर से हमको चार डिवाइसेस मिली हैं। जिस दिन गिरफ्तारी हुई यानी इक्कीस मार्च को, इक्कीस मार्च को हमको चार डिवाइस मिली है, इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस। अब उसका ये पासवर्ड नहीं बता रहे हैं केजरीवाल। केजरीवाल कह रहे हैं कि मुझे फोर्स नहीं किया जा सकता, मैं तो नहीं बताऊंगा पासवर्ड, और वो नहीं बता रहे हैं। अच्छा, ED ने अब जो इनकी पत्नी है उनका फोन भी जब्त कर लिया है और अब ED कह रही है कि भैया जो इनके फोन का डेटा है वो हमको अब एनालिसिस करना है, उसका डेटा निकाल के छानबीन करनी है, तो हमें तो वक्त चाहिए।
ये भी बोली ED कि केजरीवाल का गोवा प्रत्याशी से आमना सामना कराना है। मैं आपको बता दूं कि गोवा प्रत्याशी, जो Aam Aadmi party का गोवा प्रत्याशी है, उसको ED ने अपने पास रखा है। वो कह रही है कि केजरीवाल को एक तरफ बिठाएंगे और जो ये गोवा का प्रत्याशी है उसको एक तरफ बिठाएंगे और इनका आमना सामना कराएंगे। और भी कुछ लोग हैं इस मामले में, इस पूरे मामले में जुड़े हुए, उनसे केजरीवाल का आमना सामना करवाना है। इसके लिए हमें समय चाहिए, इसलिए हम जो ये गिरफ्त, जो ये टाइम पीरियड मांग रहे हैं, जो रिमांड मांग रहे हैं, उसको आप दिया जाए। अब आगे आ जाइए, ED ने तो ये भी कहा कि सौ करोड़ की रिश्वत ली है केजरीवाल ने। हवाला, ये गोवा चुनाव, ये हवाले के पूरे हमारे पास दस्तावेज हैं कि कैसे हवाला नेटवर्क के थ्रू पैसा ट्रांसफर करके Aam Aadmi party ने गोवा इलेक्शन में लगाया है। और बीजेपी का रिश्वत और घोटाले से कहीं लिंक नहीं है। Aam Aadmi party आरोप लगा रही है कि इसमें बीजेपी को रिश्वत दी गई, लेकिन ED तो कह रही है कि इसमें बीजेपी और शराब घोटाले का तो कोई लिंक ही नहीं है। फिर आगे आइए, ये मैं आपको आगे बताती हूँ तीसरे पॉइंट पे कि राजधानी Delhi को अब कौन संभालेगा। तो देखिए, आपने ये जान लिया कि केजरीवाल और ED के बीच में ये जो जिरह हुई है वो कोर्ट में क्या क्या हुई है, और इसके बाद कोर्ट ने फैसला लिया कि हम रिमांड देते हैं और अब एक अप्रैल तक केजरीवाल हिरासत में रहेंगे। अब तीसरे पॉइंट पे आ जाइए कि आखिरकार अब राजधानी Delhi को कौन संभालेगा। दिल्ली के मुख्यमंत्री जेल में है, जेल से आदेश दे रहे हैं, जेल से सरकार कैसे चलेगी। तो देखिए, सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि केजरीवाल पहले ऐसे सिटिंग मुख्यमंत्री हैं जो पद पे रहते हुए गिरफ्तार हुए हैं। इक्कीस मार्च वो तारीख थी, आपने सबने विजुअल्स देखे थे कि कैसे रातों रात केजरीवाल को ED ने उठा लिया था। अब देखिए, अब केजरीवाल ये कह रहे हैं कि हम तो जेल से ही सरकार चलाएंगे। गिरफ्तारी से पहले से भी ये लोग यही कह रहे थे कि हमने पूरा प्लान बनाया हुआ है, हमको पता है कि गिरफ्तार गिरफ्तारी तो होने वाली है, तो हम तो जेल से ही सरकार चलाएंगे। और मैं आपको एक और चीज बता दूं, ये जो कानून है लोक प्रतिनिधि अधिनियम, इसमें ये लिखा हुआ है कि अगर दोषी पाए जाते हैं केजरीवाल और दो साल से ज्यादा की अगर उनको सजा हो जाती है तो कानून में लिखा हुआ है कि उनको इस्तीफा देना पड़ेगा, फिर वो किसी भी संवैधानिक पद पे रह नहीं सकते हैं। तो फिलहाल तो ये जो जेल से ही चलेगी सरकार। और देखिए, हाईकोर्ट ने भी कह दिया है कि इस मसले में हम नहीं पड़ेंगे, अभी तो ये सी एम बने रहेंगे। अच्छा, एक और बात, फिर फिर विपक्ष तो यही पूछेगा कि जेल से कामकाज कैसे चलेगा। आपको इतनी फाइलें देखनी होती है, आपको दस्तावेज, आपसे लोग मिलने आते हैं, आपको दस्तखत करने पड़ते हैं, तो अगर आप जेल में हो, अगर आपके ऊपर कोई आरोप लगे हुए हैं, तो आप कैसे कोई डिसीजन पे दस्तखत कर सकते हो, आप कैसे कोई आदेश पास कर सकते हो, और आप जेल से कैसे अपने डिसीजंस दे सकते हो? कानून इसको करने की अनुमति नहीं देता है। तो अगर ऐसी चीज सामने आती है कामकाज के कारण, तो केजरीवाल इस्तीफा भी दे सकते हैं। अब आगे आइए कि जो ED ने केजरीवाल को गिरफ्तार किया है वो पीएमएलए के तहत किया है। अच्छा, अब इस कानून में जमानत मिलना भी बहुत मुश्किल होती है। देख लीजिए आप, उदाहरण उन्हीं के ही दोस्त हैं सिसोदिया, मनीष सिसोदिया डिप्टी सी एम जो दिल्ली के, वो भी उधर बैठे हुए हैं। सत्येंद्र जैन, वो भी Aam Aadmi party के, वो भी वहीं उसी जेल में बैठे हुए हैं और उन्हीं पे भी पीएमएलए लगी हुई है। तो अगर अभी तक सिसोदिया और सत्येंद्र जैन बाहर नहीं आ पाए हैं तो लोग तो यही कह रहे हैं कि अब पीएमएलए में तो जमानत मिलना इतनी मुश्किल होती है, तो केजरीवाल तो चुनावों से पहले तो बाहर, लोकसभा चुनावों से पहले बाहर आने से रहे। अच्छा, मैं आपको एक और चीज बता दूं कि जो लेफ्टिनेंट गवर्नर हैं दिल्ली के एल जी, उन्होंने ऐलान कर दिया है और ये पूरे सोशल मीडिया पर क्लिप वायरल है कि जेल से सरकार तो नहीं चल सकती है। इसके पीछे अब ये कयास लगाए जा रहे हैं कि अगर एल जी ने ये ऐलान कर दिया है कि जेल से सरकार नहीं चलेगी तो कहीं ऐसा तो नहीं है कि राजधानी में जो एल जी हैं वो राष्ट्रपति शासन लगवा देंगे। और आपको एक और बात बता दूं कि इस पे भी Aam Aadmi party के पास हथियार तैयार है। वो लोग ये कह रहे हैं कि ये जो अनुच्छेद तीन सौ छप्पन है वो आप तभी लगा सकते हो जब कोई संकट आए, जब कोई संवैधानिक संकट आए, ऐसे नहीं लगा सकते हो आप। अच्छा, अब आगे आइए कि दो और कानून मैं आपको बता देती हूँ, अनुच्छेद दो सौ उनतीस ए ए और दो सौ उनतीस ए बी। तो एल जी को शक्तियां मिली हुई होती है दिल्ली में, तो अगर वो इन कानूनों का इस्तेमाल करके राष्ट्रपति शासन लगवा दे, एक ये भी हो सकता है। अच्छा, अब संवैधानिक संकट एक तरफ है कि भाई ये कानून तो कहता है अनुच्छेद तीन सौ छप्पन कि अगर जब तक संवैधानिक संकट नहीं आता तब तक हम राष्ट्रपति शासन नहीं लगा सकते हैं, और इस पे दूसरा ये चीज आती है कि अगर आपके पास कोई और अन्य विकल्प नहीं होता है, मतलब अगर Kejriwal की जो सरकार जेल से चल रही है इस पे अगर कोई और अन्य विकल्प नहीं है तब तक आप नहीं लगा सकते हैं। अब आगे आइए, इसके पीछे थोड़ी चुनावी रणनीति भी है। चुनावों में B J P versus Aam Aadmi party victim card, B J P भी गौर कीजिए, वो ये नहीं कह रही है कि राष्ट्रपति शासन लगवाइए, वो ये मांग कर रही है कि Kejriwal का इस्तीफा दिलाइए, क्योंकि अगर राष्ट्रपति शासन लग जाए तो क्या पता Aam Aadmi party victim card play कर ले। वो बोले कि विक्टिम कार्ड और जो सिंपैथी के कारण जो आगे दो हज़ार पच्चीस में विधानसभा चुनाव होने हैं उसमें जीत जाए। और आखिर का जो ऑप्शन है वो ये है कि अगर इन सब में से कुछ नहीं होता है तो कहीं ऐसा तो नहीं होगा कि अभी जैसी सिचुएशन है जस की तस वही बनी रहेगी, Kejriwal अंदर से आदेश पास करते रहेंगे, उनकी बीवी उन्हीं की कुर्सी पर बैठ के वो आदेश पढ़ती रहेंगी और जितने भी दूसरे मंत्री हैं वो भी उनके हिसाब से काम करते रहेंगे और बीजेपी एज यूजुअल विरोध करती रहेगी। अब चौथा मैं आपको बताती हूं, कुछ आंकड़े बताने वाली हूं जिस पर आपका गौर करना बेहद जरूरी है, क्योंकि इसमें पक्ष की भी बात है और विपक्ष की भी बात है। कैसे कि ED के कानून पर क्यों उठ रहे हैं सवाल। सबसे पहले तो ये आंकड़ा देखिए जो ED ने खुद बताया है कि जब से ये कानून आया है तब से दो हज़ार तेईस तक ED ने तकरीबन ये पाँच हज़ार नौ सौ छह यानी पाँच हज़ार नौ सौ छह केस दर्ज किए हैं। उस पे ग्यारह सौ बयालीस में चार्जशीट दायर हुई है। इसमें से पाँच सौ तेरह लोग गिरफ्तार हुए हैं और इसमें से मात्र पच्चीस केसों का ट्रायल पूरा हुआ है और चौबीस आरोपी दोषी हुए हैं। तो देखिए पच्चीस का ट्रायल केस इतने, सिर्फ जो ट्रायल पूरा हुआ है वो पच्चीस का हुआ है। मतलब आप देखिए कि पाँच छह हजार जो केस हैं उसमें से सिर्फ पच्चीस पे ट्रायल होता है और चौबीस इसमें से आरोपी जो आरोपी बनाए जाते हैं वो दोषी करार हो जाते हैं। तो देखिए ED ये कहती है कि मनी लॉन्ड्रिंग में जो ED की कन्विक्शन रेट है वो छियानवे परसेंट है, लेकिन इस पे जो विपक्ष है वो ये सवाल उठाता है कि भाई साहब आपने ये तो देखा ही नहीं कि इतने सारे केस हैं, उसमें से सिर्फ ED पच्चीस पे ही ट्रायल पूरा कर पाई है, सिर्फ पाँच सौ तेरह को गिरफ्तार कर पाई है, और आप कह देते हो ये दो आंकड़े कि छियानवे परसेंट जो कन्विक्शन है, जो ये केस चल रहे हैं उनका क्या। अब आगे आइए, इसमें से जो एक सौ छिहत्तर यानी दो पॉइंट नौ आठ परसेंट मामले हैं वो मौजूदा नेता, सांसद, एम एल ए, एम एल सी इन सब के ऊपर हैं। अब एक और बात मैं बता दूं, पी एम एल ए जिसके तहत केजरीवाल अंदर है, prevention of money laundering act, ये सबसे खतरनाक कानून है। इसमें ना आपको कोई, आप इसमें ED समन भी दे सकती है, उसको ना किसी वारंट की जरूरत है ना किसी और एविडेंस की जरूरत है, बस ला के समन दे के और गिरफ्तार कर लाती है। अब एक और आंकड़ा देख लीजिए कि दो हज़ार बारह और तेरह की बात करूं तो ED के कितने केसेस थे, दो सौ इक्कीस, और दो हज़ार इक्कीस और बाईस की बात करूं तो कितने हैं, ग्यारह ग्यारह सौ अस्सी। अब देखिए एक और बात है कि मोदी सरकार में कहीं ना कहीं दो हज़ार उन्नीस के बाद से ED की ताकत बढ़ गई है, क्योंकि ED को और ज्यादा शक्तियां दे दी हैं इन सारे मामलों में। और मोदी जी तो यही कहते हैं ना खाऊंगा ना खाने दूंगा, और ED उसका जी, जीता जागता उदाहरण है। और विपक्ष ये कहता है कि मोदी जी ED, सी बी आई इन सब का इस्तेमाल करके विपक्षियों को परेशान करते हैं। अब पांचवें पे आ जाइए कि केजरीवाल की कुर्सी पर पत्नी कैसे बैठ गई, कि अगर ये जो कुर्सी है वो संवैधानिक पद है, चुना हुआ पद है, तो विपक्ष ये सवाल उठा रहा है, यानी बी जे पी सवाल उठा रही है कि आखिरकार उनकी पत्नी उन्हीं की कुर्सी पे बैठ के, वहीं बैठ के आदेश कैसे दे सकती हैं। तो देखिए कानून के खिलाफ है सी एम कुर्सी पर बैठना। अब देखिए सिसोदिया, सत्येंद्र और संजय जेल में बंद है। अब अगर हम ये बात करते भी हैं कि केजरीवाल को इस्तीफा देना पड़ जाता है, देखिए चुनाव तो अभी दो हज़ार पच्चीस में है, लेकिन उससे पहले सरकार कैसे चलेगी। तो अगर किसी भी कारणवश केजरीवाल को इस्तीफा देना पड़ जाता है तो देखिए सिसोदिया ऑलरेडी जेल में, सत्येंद्र जैन ऑलरेडी जेल में, संजय सिंह भी जेल में, बचा कौन? सरकार का कार्यकाल अभी फरवरी दो हज़ार पच्चीस तक चलने वाला है, तो केजरीवाल नहीं तो कौन? तो जो विकल्प सामने आए हैं, अनऑफिशियली बता रही हूँ, ऑफिशियली अभी तक कुछ अनाउंसमेंट नहीं हुआ है, या तो आतिशी मार लेना या फिर गोपाल राय, इनमें से कोई सी एम बन सकता है। और केजरीवाल की पत्नी Sunita Kejriwal जो ऑलरेडी सी एम की कुर्सी पर बैठ चुकी हैं, जिसमें कोई भी कानून ये नहीं कहता है कि आप सी एम की कुर्सी पर बैठ सकते हैं, तो वो ऑलरेडी जब बैठ चुकी हैं तो कहीं ऐसा तो नहीं होगा कि जैसे राबड़ी मॉडल जैसे कहा जाता है, जैसे बिहार में हुआ था कि अगर पति नहीं तो पत्नी सी एम बन जाएगी। अब आगे आइए कि इस केस के अगर मैं आपको कुछ और फैक्ट्स बता देती हूँ कि देखिए केजरीवाल के दो आदेश, ED की जांच जारी, कि अभी जो केजरीवाल ने जेल से ऑर्डर पास किया है उसकी भी अभी ED जांच करेगी कि आप जेल में बैठे बैठे दो आदेश कैसे पारित कर देते हो, आपके पास वो डेटा, वो दस्तखत, वो वो जो इन्फॉर्मेशन है, वो कंप्यूटर, वो कहाँ से आ जाता है, तो इसकी भी अभी ED जांच करने वाली है। और एक और बात जान लीजिए कि, कि जो केजरीवाल हैं वो इस पूरे मामले में जो दिल्ली शराब घोटाला है उसमें बत्तीसवें नंबर के आरोपी हैं।
इस पूरे मामले में ED ने कहा है कि लगभग ये जो आंकड़ा देख रहे हैं दो हज़ार आठ सौ तिहत्तर, इतने रुपए का घाटा या घोटाला है। ये जो शराब पूरा घोटाला का मामला है, अभी तक मुझे आपको वापस रिपीट करने की जरूरत नहीं है। इस मामले में इतना बड़ा अभी घोटाला हो चुका है और इसमें आरोप ये लग रहे हैं कि Kejriwal ने सौ करोड़ की रिश्वत ली थी। जो ये न्यू एक्साइज पॉलिसी आई थी उसमें कुछ कारोबारियों का फायदा करवाना था और वो फायदा करवाने के लिए उनका लाइसेंस जो फी है वो माफ करने के लिए उन्होंने सौ करोड़ की रिश्वत ली और इसमें Aam Aadmi party के कई नेता इसमें शामिल थे। और जो ये पैसा आना था वो गोवा चुनाव में हवाला हैंडल्स के थ्रू गोवा चुनाव में इसका इस्तेमाल किया गया। फिर इस पूरे मामले का दक्षिण से भी लिंक है, आपको पता होगा कि के सी आर की जो बेटी हैं कविता, वो भी इसमें शामिल बताई जा रही हैं और ED की पूरी जांच उन पर भी चल रही है। तो देखिए ये पूरा मामला है, अब आगे क्या होगा वो देखना दिलचस्प होगा। उससे पहले कि मैं ये शो खत्म करूं, ये तस्वीर देख लीजिए कि हम क्यों कह रहे हैं। देखिए उसी कुर्सी पर दिल्ली सी एम Kejriwal बैठे हुए हैं और अब क्योंकि वो जेल में है तो उनकी पत्नी उसी कुर्सी से उनका आदेश पढ़ रही है। और अभी हाल ही में वो ट्रोल भी हुई थी अपने एक बयान के लिए सोशल मीडिया पर, जिसमें उन्होंने कहा था कि Kejriwal जी का कुछ संदेश आया है। तो सोशल मीडिया पर कई तरीके की बातें बनाई जा रही हैं और सवाल भी उठाए जा रहे हैं, लेकिन सबसे गौर करने वाली बात है कि ये सब हो रहा है भारत की राजधानी दिल्ली के साथ। अब इस पे जल्दी से जल्दी अगर कोई एक्शन नहीं लिया जाता है तो आखिर दिल्ली को संभालेगा कौन? आप News चौबीस देखते रहिए, Rimjhim Ke five Points देखते रहिए। मैं हूं Rimjhim Jethani, फिर मुलाकात होगी।
नमस्कार, मैं हूं मानक गुप्ता। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और हां, हमें सब्सक्राइब और फॉलो करना ना भूलें ताकि आप देश और दुनिया की कोई खबर मिस ना करें। तो जुड़े रहिए हमारे साथ और देखते रहिए News चौबीस।